ये हम क्या जाने जाना है कहाँ, ये हम क्या जाने। ये।
हेलो एवरीवन, कैसे सभी लोग? I hope कि आप सब लोग सेफ होंगे। एंड आज हम पढ़ रहे होंगे यार federalism. मतलब भाई साहब पावर शेयरिंग हमने पढ़ लिया और federalism एक ऐसा खतरनाक चैप्टर है, ठीक है। इसमें ऐसी वाइब आएगी तुम्हें, ठीक है यार पेपर आ रहे, एग्जाम आ रहे, वो सब छोड़ो, लेकिन जो वाइब आएगी ना इसके अंदर, जो समझने में मजा है इस चैप्टर को, वो खतरनाक है, ठीक है। भयंकर एक्सपीरियंस है इस चैप्टर का, मस्त चैप्टर है बिल्कुल। हम लोग बड़ी आसानी से समझ रहे होंगे इस चैप्टर को और पूरी वाइब के साथ समझेंगे, आज समझेंगे समझेंगे, ठीक है। अरे क्या बात है, स्टार्ट करते हैं federalism. ओहो क्या बात है भैया, मैं बोला what is federalism. अच्छा, a system of government in which the power is divided, power sharing की याद आई ना, the power is divided between central authority and various constituent units of the country. हमने पावर शेयरिंग के अंदर क्या बात की, हमने यही बात की थी पावर शेयरिंग के अंदर कि भाई साहब पावर जो है वो कहीं एक लेवल पर कॉन्सेंट्रेटेड नहीं है, पावर जो है वो डिस्ट्रीब्यूटेड है, पावर जो है वो शेयर्ड है। और federalism भी हमसे यही कहता है कि ऐसा सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट जिसके अंदर जो पावर है वो सेंट्रल अथॉरिटी और उसकी कुछ यूनिट्स के अंदर जो है वो डिस्ट्रीब्यूटेड है, शेयर्ड है, उसे हम कह रहे होते हैं एक फेडरल नेशन, एक फेडरल कंट्री, ठीक है, ओके ग्रेट। उसे हम, उस आइडिया को हम कह रहे हैं federalism. क्या बात है, अमेजिंग। अच्छा, इसका एग्जाम्पल क्या है, बेल्जियम ले लो। हमने कैसे बात की थी कि बेल्जियम के अंदर कितनी शानदार तरीके से हर एक चीज़ को एकोमोडेट करते हुए, हर एक चीज़ को, हर एक कल्चर को, हर एक आ, पूरे एथनिक कंपोजिशन को ध्यान में रखते हुए किस तरीके से बेल्जियम के अंदर पावर शेयर की गई थी ताकि सब खुश रह पाए। इसका एग्जाम्पल एक और जो है वो है भारत, इंडिया, ओके ग्रेट, जिसकी हम लोग आज बात कर रहे होंगे। क्या बात है। अच्छा, अब basically usually a federation has two levels of government, पहला है सेंट्रल लेवल और दूसरा है स्टेट लेवल, ठीक है। अगर मैं बात करता हूं इंडिया की तो हमारे पास में एक तीसरा लेवल भी हमको पता है, लोकल लेवल या फिर लोकल गवर्नमेंट, इसके अंदर हम लोग पंचायती राज के आगे बात करेंगे। अच्छा, तो बेसिकली अगर आप अपने आप को एक फेडरल कंट्री बुला रहे हो तो क्या क्या होना चाहिए भाई, एटलीस्ट दो लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट तो होने चाहिए, सेंट्रल और state level. Central level for governing the entire country, क्योंकि देश बहुत बड़ा है तो एक सेंट्रल लेवल पे गवर्नमेंट है पूरी गवर्नमेंट, पूरे नेशन को गवर्न करने के लिए, और दूसरा स्टेट लेवल, क्योंकि अब इतना बड़ा नेशन है, ठीक है, इतना बड़ा नेशन है तो भाई साहब इतने बड़े नेशन को सेंटर पे बैठ के या फिर आ, सेंटर के अकॉर्डिंग रूल करना या फिर गवर्न करना, ये थोड़ा सा दिक्कत वाला काम है। क्यों? क्योंकि यार इतना बड़ा जब आपका नेशन है और अलग अलग डाइवर्सिटीज़ हैं, ठीक है, अलग अलग लोग रह रहे हैं, अलग अलग लैंग्वेजेस हैं, ठीक है, तो ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए स्टेट लेवल जो है, अगर स्टेट लेवल पर भी गवर्नमेंट्स होंगी तो क्या होगा कि यार सेंट्रल के लिए चीज़ें थोड़ी सी आसान हो जाएंगी, क्योंकि स्टेट लेवल पर, बेसिक लेवल पर भी गवर्नमेंट्स हैं, ठीक है, ग्रेट। और तीसरा और लोकल लेवल, यानी कि हम इंडिया की जब बात करेंगे तो हम लोकल लेवल की भी बात कर रहे होंगे, ठीक है। Both these levels enjoy their power independent of the other, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखो ऐसा ना कि पावर जो है उसे डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, शेयर किया गया है सबके अमंग्स, ठीक है। और These levels enjoy the power independent of the other, यानी कि ऐसा नहीं है कि यार एक लेवल को दूसरे लेवल पर कंप्लीटली डिपेंडेंट रहना पड़ता है। ये जिनको इनको जो पावर्स मिली है वो it is it is basically ताकि वो इंडिपेंडेंट रह सके। और इसके आगे हम लोग बात कर रहे होंगे जब हम लोग फाइनेंशियल ऑटोनॉमी की बात करेंगे आगे जाके, ठीक है, ग्रेट। तो इतना हमने समझ लिया, यहाँ पे कुछ समझने लायक था नहीं वैसे, सिर्फ बेसिक चीज़ें थी। ओके ग्रेट। देखो सोशल के अंदर कभी कभी ऐसा होता है ना कि लैंग्वेज थोड़ी सी टफ रहती है, लेकिन जब उस लैंग्वेज को हम लोग इंटरप्रेट करके समझते हैं तो वो टॉपिक बड़ा आसान होता है, है कि नहीं? अरे क्या बात है, ग्रेट। अच्छा, अब बात करते हैं की फीचर्स ऑफ federalism, ठीक है। अब बात करने वाले हैं की फीचर्स ऑफ federalism की। ओहो क्या बात है, amazing. Okay, so there are two or more levels of government. ये तो हमने देख लिया कि दो या दो से ज़्यादा लेवल ऑफ गवर्नमेंट है। क्यों? क्योंकि भाई जब पावर शेयर करनी है तो लेवल्स तो चाहिए ना। किसी अगर मान लो कि सिर्फ एक लेवल ऑफ गवर्नमेंट होती और वो बोले कि नहीं हम तो फेडरल हैं, कैसे चलेगा काम? भाई पावर शेयर करने के लिए लेवल ही नहीं है, है कि नहीं? ग्रेट। तो there are two or more levels of government. अच्छा, ये सेकंड पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है, different tiers of government govern the same citizen within their jurisdiction. मान लो मैं कहता हूँ मैं महाराष्ट्र में रह रहा हूँ, ठीक है, मैं महाराष्ट्र में रह रहा हूँ। अच्छा, मैं ये मैं सिर्फ ऐसा तो ना बोल सकता सिर्फ मैं महाराष्ट्र के अंदर रह रहा हूँ, नहीं, महाराष्ट्र क्या है, इंडिया की एक स्टेट है, है कि नहीं? ग्रेट। तो मैं महाराष्ट्र में रह रहा हूँ और मैं इंडिया के अंदर भी रह रहा हूँ, ठीक है, ग्रेट। अच्छा, इसका ये मतलब है, इसका ये मतलब है कि जो अलग अलग टीयर्स है गवर्नमेंट के, वो सेम सिटीजन को गवर्न कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि भाई साहब महाराष्ट्र एट द एंड, अगर मैं महाराष्ट्र गवर्नमेंट की बात करूँ, अगर मैं बात करूँ सेंट्रल गवर्नमेंट की, तो at the end same citizens को अलग अलग लेवल जो है वो गवर्न कर रही होती है, ठीक है, विद इन their jurisdiction. अब सोचो कि महाराष्ट्र के कुछ लॉज है, या फिर महाराष्ट्र गवर्नमेंट जो है वो गुजरात के लॉज नहीं बना सकती है, या फिर वो मध्य प्रदेश के लॉज नहीं बना सकती है कि नहीं? तो उनका जो ज्यूरिसडिक्शन है उनके सीमा में, उनके एरिया में, ठीक है, वो सिटीजन्स को जो है वो गवर्न कर रही होती है। और अगर मैं बात करूँ सेंट्रल लेवल की, तो भाई साहब अगर एक स्टेट जो है वो सिटीजन्स को गवर्न कर रही है तो सीधी सी बात है वो सिटीजन्स किसी और कंट्री के तो नहीं है, वो है तो अपने ही नेशन के, वो तो है तो भारत की, ठीक है। तो different tiers of government govern the same citizen within their jurisdiction, उनकी सीमा के अंदर। ग्रेट, क्या बात है। तीसरे पॉइंट की बात करते हैं, the jurisdiction of the respective tiers of government are specified in the constitution. मतलब कहां तक सीमा है, क्या पूरा जो सिस्टम है ना ये, ठीक है, जो पूरा सिस्टम हम लोग पढ़ रहे होते हैं, ये सारा का सारा है ना कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर स्पेसिफाइड है, ठीक है। जो ज्यूरिसडिक्शन है वो भी स्पेसिफाई कर रखा है। और इसकी बातें हम लोग आगे करें तो ही बेहतर है, क्योंकि आगे हमें इसके कुछ ऐसे पॉइंट समझ में आएंगे तब हमें समझ में आएगा कि हाँ यार इस कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर स्पेसिफाई किया गया, ठीक है। ओके ग्रेट, आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, one level of government can not change the fundamental provision of the constitution without the consent of other levels. मान लो कि यार यहाँ पर कुछ फंडामेंटल प्रोविजन यानी कि जो फंडामेंटल राइट्स हैं, ठीक है, अगर कोई एक लेवल ऑफ गवर्नमेंट आके बोलता है कि नहीं इसमें हमको चेंज करना है, तो वो किसी एक लेवल की गवर्नमेंट के कहने से नहीं हो जाएगा। उसके लिए सारे लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट का जो है वो एक कह सकता हूँ कि मैं म्यूचुअल कंसेंट चाहिए कि हाँ कर सकते हैं, ठीक है। कोई एक लेवल ऑफ गवर्नमेंट और फंडामेंटल प्रोविजंस की बात कर रहे हैं जब हम लोग यार, तो ये फंडामेंटल प्रोविजन जो है वो देखा जाए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। क्यों? क्योंकि कोई एक लेवल ऑफ गवर्नमेंट अगर आकर ये बोल देती है या फिर बोल देती है कि हमको ये चेंज करना है, तो ऐसा नहीं हो सकता। क्यों ऐसा क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि उसके लिए पूरे देश की सहमति चाहिए भाई, सेंट्रल लेवल ऑफ गवर्नमेंट की भी सहमति चाहिए, और अगर मैं बात करता हूँ कि स्टेट की भी सहमति चाहिए, तो एट दी एंड कोई एक लेवल ऑफ गवर्नमेंट जो है वो फंडामेंटल प्रोविजंस में चेंज नहीं ला सकता, उसके लिए सभी की सहमति चाहिए होती है। ओके ग्रेट। दूसरी बात करते हैं, sources of revenue for each level of government are clearly specified to ensure its financial autonomy. अभी यहाँ पर हमने बात की कि ये लेवल जो होती है वो इंडिपेंडेंट होती है, वो अपनी इंडिपेंडेंट पावर एंजॉय करती है। तो सोचो ज़रा, हर एक लेवल ऑफ गवर्नमेंट के लिए जो सोर्सेज ऑफ रेवेन्यू है कि आपको यहाँ से पैसा आएगा, आपको यहाँ से पैसा आएगा, आपको यहाँ से पैसा आएगा, ठीक है, ये स्पेसिफाई किया गया है ताकि एक फाइनेंशियल ऑटोनॉमी मेंटेन हो पाए। सोचो अगर ऐसा नहीं हो तो फिर इस पॉइंट का कोई सेंस ही नहीं बनता। ऐसे तो फिर स्टेट गवर्नमेंट को बार बार सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाना पड़ेगा कि यार हमको इस प्रोजेक्ट के लिए, इस चीज़ के लिए पैसों की ज़रूरत है या फिर इस चीज़ के लिए पैसों की ज़रूरत है, है कि नहीं? तो भाई सोर्सेज ऑफ रेवेन्यू जो है इसे स्पेसिफाई कर दिया गया, और ये भी कहाँ किया गया है, ये भी बेसिकली जो है वो ये ये बेसिकली इंश्योर किया गया है कि एक फाइनेंशियल ऑटोनॉमी मेंटेन हो पाए, ताकि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो भी अपना काम कर पाए और स्टेट गवर्नमेंट जो है वो भी अपना काम कर पाए, ठीक है, ज़्यादा डिपेंडेंसी ना हो, इंडिपेंडेंटली काम कर पाए, ठीक है। इसलिए sources of revenue for each level उसको स्पेसिफाई कर दिया गया है कि आपके पास यहाँ से इनकम आएगी, आपके पास यहाँ से इनकम आएगी, ठीक है, great. Courts have the power to interpret the constitution and the powers of different levels of government. Alright, अभी हम बात करने वाले हैं what are the key features of federalism. देखो यहाँ तक हमने जो भी पढ़ा ना यार, ये सारी की सारी चीज़ें काफ़ी बेसिक थी। क्या कैसे बेसिक थी कि यार पावर को जो है वो डिस्ट्रीब्यूट किया गया, शेयर किया गया। दूसरी बात, जो फंडामेंटल प्रोविजंस है, जो फंडामेंटल राइट्स है, वो किसी एक लेवल ऑफ गवर्नमेंट के कहने से चेंज नहीं हो सकते। फिर हमने बात की कि अगर हम बोल रहे हैं कि भाई साहब स्टेट गवर्नमेंट जो है, या फिर अगर मैं बात करता हूँ कि पावर डिस्ट्रीब्यूटेड है, पावर शेयर्ड है, तो इसका मतलब यह है कि सारी लेवल ऑफ गवर्नमेंट जो है वो इंडिपेंडेंट है। लेकिन अगर उनके पास में अपने सोर्सेज ऑफ रेवेन्यू नहीं है, अगर उनके पास अगर एक फाइनेंशियल ऑटोनॉमी नहीं है, यानी कि स्टेट गवर्नमेंट को जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट पे डिपेंडेंट रहना पड़ रहा है किसी भी रेवेन्यू, किसी भी चीज़ के लिए, ठीक है, तो उस केस में क्या होगा फिर उस केस में यार ये वाला पॉइंट जो है बिल्कुल वैलिड नहीं है। तो ऐसा नहीं होता, हर एक लेवल ऑफ गवर्नमेंट के लिए सोर्सेज ऑफ रेवेन्यू स्पेसिफाइड है। अब की फीचर्स की बात करते हैं। देखो, to safeguard and promote unity of the country. यार अगर सारी की सारी पावर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास दे दी जाए तो यार ऑफकोर्स स्टेट्स को तो ऐसे ही फील होगा कि हमारे पास में कोई पावर नहीं है, कुछ नहीं है, ठीक है। तो यार कंट्री साथ में रहे, पहली बात तो ये, और कंट्री यूनिटी में रहे, इसके लिए यार federalism का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, पावर को शेयर करने का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, ठीक है। मान लो कि ऐसा होता है कि कोई एक स्टेट कल उठ के बोलते हैं कि नहीं हमको पावर चाहिए, फिर फिर दूसरी स्टेट उसको देख के बोलती है कि नहीं हमको भी पावर चाहिए, तो इस केस में क्या होगा, ये कंट्री की यूनिटी के लिए अच्छा नहीं है, ठीक है। तो पहले से यार पावर जो है वो शेयर्ड है, डिस्ट्रीब्यूटेड है, ताकि ऐसा ना हो कि किसी भी आ, पूरे देश में से किसी भी पार्ट को ऐसा फील हो कि नहीं यार आ, हमारे साथ में जो है वो अच्छा नहीं हो रहा है या फिर ऐसा हो रहा है, ठीक है, ग्रेट। तो इसलिए पूरी कंट्री को साथ में रखने के लिए, ओके, यूनिटी में रखने के लिए ये चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और दूसरा, टू एकोमोडेट रीजनल डाइवर्सिटी। अब हर एक रीजन की अपनी अपनी अलग डाइवर्सिटी होती है, ठीक है, हर एक रीजन की अपनी अपनी अलग डाइवर्सिटी है और वो सबको एकोमोडेट करना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर किसी एक पर्टिकुलर रीजन को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया गया तो ऑफकोर्स वही बात आ जाएगी कि जो दूसरे रीजन के लोग हैं उनको एलियनेटेड फील होगा।
उनकी उनको ऐसा लगेगा कि यार आ, हमारी डाइवर्सिटी को रिस्पेक्ट नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो यार इसलिए, और ये सब कुछ सेंट्रल गवर्नमेंट जो है सेंट्रल लेवल पे बैठ के ये सारी चीज़ों को देखना, हैंडल करना पॉसिबल नहीं है। रीजनल डाइवर्सिटी को वहाँ से एकोमोडेट करना इतना पॉसिबल नहीं हो पाएगा क्योंकि एक बहुत ही बड़ा देश है, ठीक है। तो इसलिए यार पावर जो है वो शेयर्ड है ताकि हर एक रीजन की जो डाइवर्सिटी है उसको सही तरीके से एकोमोडेशन मिल पाए, वो एकोमोडेट हो पाए। ओके ग्रेट। अच्छा, अब बात करने वाले हम टाइप्स ऑफ federalism की, जिसके अंदर हम बात करेंगे दो टाइप्स ऑफ federalism की, कमिंग टुगेदर और होल्डिंग टुगेदर। देखो कमिंग टुगेदर की बात करते हैं। कमिंग टुगेदर नाम से समझ में आ रहा है, जब अलग अलग इंडिपेंडेंट यूनिट्स आके जो है वो और पावरफुल बड़ी यूनिट बना रहे होते हैं, उसे हम कमिंग टुगेदर federalism कहते हैं, ठीक है। अब आपकी आज का एनसीईआरटी का टास्क क्या है कि आप कमिंग टुगेदर और होल्डिंग टुगेदर जो है उसको एक बार बुक से, मैं समझा रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं नहीं समझा रहा हूँ, ठीक है। हम लोग ये चीज़ जो है ना वो बुक से भी देख रहे होंगे, इसकी इसके कुछ एक दो पॉइंट्स आपको बुक में मिलेंगे जो कि आप देख रहे होंगे, ठीक है, ग्रेट। तो मैं समझा रहा हूँ अभी आपको कमिंग टुगेदर federalism. सोचो यार, कमिंग टुगेदर federalism नाम से क्या समझ में आ रहा है, कोई यहाँ से आ रहा है, कोई यहाँ से आ रहा है और मिलके जो है वो और पावरफुल यूनिट बना रहा है। जैसे कि फॉर एग्जांपल यूएसए, यार इंडिपेंडेंट स्टेट्स मिलके जब एक और पावरफुल नेशन बना रही है, ठीक है, तो वो हम कह सकते हैं कि हाँ it is coming together federalism. अब इंडिपेंडेंट स्टेट्स यानी कि वहाँ पर अपने अलग लॉज होंगे, अलग रूल्स होंगे, है कि नहीं? ग्रेट, अमेजिंग। तो कमिंग टुगेदर का एग्जाम्पल है यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, अच्छा ग्रेट। तो कमिंग टुगेदर में देखो दिमाग लगाने वाली कोई भी बात नहीं है। जब हम बोल रहे हैं कमिंग टुगेदर तो यार इंडिपेंडेंट यूनिट्स या फिर इंडिपेंडेंट स्टेट्स आके जब एक पावरफुल यूनिट बना रहे होते हैं और तगड़ी और स्ट्रॉन्गर यूनिट बना रहे होते हैं, तब उसे हम कमिंग टुगेदर कहते हैं। अगर मैं बात करता हूँ होल्डिंग टुगेदर की, तो India is a very big nation, ठीक है। होल्डिंग टुगेदर का ये सिस्टम है, मान लो कि आप एक टीम है हो, आप आप मान लो कि टीम के लीडर हो, ठीक है, आप टीम के कप्तान हो, लीडर हो। अच्छा, अब आपकी टीम के अंदर जो लोग हैं उन्हें आपको होल्ड करके रखना पड़ेगा, उन्हें साथ में अपने रखना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि यार आप एक टीम हो, राइट, आप एक टीम हो और कोई भी टीम जो है वो अकेले अपने बेसिस पर, मतलब अकेले या फिर किसी की लीड, कि सिर्फ एक लीडर के बेसिस पर नहीं चल सकती, सिर्फ कप्तान के बेसिस पर नहीं चल सकती, है कि नहीं? जो पूरे टीम के प्लेयर हैं वो सारे के सारे जो प्लेयर हैं उस टीम के अंदर उतना ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, ठीक है। सिमिलरली अगर मैं होल्डिंग टुगेदर federalism की बात करता हूँ तो इंडिया में यार बहुत सारी स्टेट्स हैं और वो सारी की सारी स्टेट्स को, सारे के सारे रीजन्स को जो वो होल्ड करके रखना पड़ेगा, ठीक है। तो India is a holding together federalism. अब मैंने तुमको इतना समझाया, ये चीज़ तुम अगेन एक बार अपनी बुक से पढ़ोगे जो कि तुम्हारा एनसीईआरटी का आज का टास्क होने वाला है। एग्जाम्पल मैंने दे दिया है, इंडिया होल्डिंग टुगेदर का है और यूएसए जो है वो कमिंग टुगेदर federalism का है। क्या ये फील तुम समझ पा रहे हो? क्या ये वाइब तुम्हें समझ में आ रही है? ओहो क्या बात है। अगेन कमिंग टुगेदर में इंडिपेंडेंट यूनिट्स आके क्या कर रही है, एक बड़ा और एक स्ट्रॉन्गर नेशन क्रिएट कर रही है, फिर मैं कह सकता हूँ कि एक बड़ी यूनिट क्रिएट कर रही है। इंडिपेंडेंट स्टेट्स थी तो भाई साहब अपनी अपनी स्टेट में उनके अलग अलग रूल्स होंगे, अलग अलग लॉज होंगे। अच्छा ग्रेट, अमेजिंग। अब बात करते हैं यूनिटरी गवर्नमेंट की। नाम से समझ में आ रहा है, इधर there is only one level of government और the lower levels work under the central government. मतलब मैं कह सकता हूं कि एक बनावटी, एक दिखावा है, कि हाँ लेवल्स तो हैं गवर्नमेंट की, लेकिन सारे के सारे जो लेवल्स हैं वो सेंट्रल के अंडर में काम कर रही है, ठीक है। ऐसी गवर्नमेंट होती है यूनिटरी गवर्नमेंट, जहाँ पर सारी की सारी जो पावर्स होती है वो कह सकता हूँ कि मैं सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में होती है, किसी एक लेवल ऑफ गवर्नमेंट के पास में होती है, है कि नहीं? ग्रेट, अच्छा, amazing. Most of the powers are in the hands of central government. एक ही लेवल के पास में सारी की सारी powers, most of the powers मैं कह सकता हूँ कि वो सेंट्रल लेवल ऑफ गवर्नमेंट के पास में। अब जब सारी की सारी पावर्स जो है, ऑलमोस्ट सारी की सारी पावर्स अगर सेंट्रल लेवल के पास में है, तो गवर्नमेंट कैसे? यूनिटरी। यूनिटरी से क्या समझ में आ रहा है? एक है कि नहीं? अच्छा, क्या बात है। आगे बात करते हैं। अब बात करते हैं what makes India a federal country. In constitution of India the word federation is nowhere, then how is India federal? इसकी हम लोग बात करेंगे। तो ये जितना भी सिस्टम अभी तक हम समझ के आए हैं, ठीक है, यूनिटरी गवर्नमेंट, ये तो खैर चलो यूनिटरी गवर्नमेंट तो कुछ और था, ठीक है, की फीचर्स ऑफ federalism, उसके बाद में फिर ये तीनों के तीनों जो हमने पॉइंट्स देखे अलग अलग, उसके बाद में फिर हमने देखा कि federalism क्या होता है, ये सारी की सारी चीज़ें जो हमने देखी ये इंडिया में कैसे एप्लीकेबल है उसकी हम लोग अभी बात कर लेते हैं, ठीक है। क्या बात है, अमेजिंग, ग्रेट। अच्छा, okay, constitution declared India as union of states. हमने अभी बात की ना, हमने अभी बात की क्या होल्डिंग टुगेदर federalism है। भाई इंडिया जो है ना, it is union of states, है कि नहीं? It is union of states. अलग अलग स्टेट्स जो हैं, ऐसा नहीं है कि आ, मतलब कल को ऐसा हो जाए कि हर एक स्टेट जो बोले कि हमको अलग होना है, हमको अलग होना है, नहीं। तो India is a union of states, holding together federalism है यहाँ पर, ठीक है। सारी स्टेट्स मिलकर जो है वो यूनिटी में रहकर एक देश बना रही है, क्या बात है। Indian Union is based on the system of federation, ये भी हमको पता है। Initially initially there were two tiers of government and later third tier was added, that is Panchayati Raj, ठीक है। इनिशियली सिर्फ दो टीयर्स ऑफ गवर्नमेंट थे, हमको पता है कि सेंट्रल लेवल और स्टेट लेवल, लेकिन उसके बाद में एक third level local level of government या फिर पंचायती राज जो है उसे इंट्रोड्यूस किया गया। क्या ये वाइब तुम्हें आ रही है? अच्छा, ग्रेट। अब यार ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट पोर्शन है, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट पोर्शन है। हमने बात कर ली कि कॉन्स्टिट्यूशन में स्पेसिफाइड है, स्पेसिफाइड है, स्पेसिफाइड है कि किसको कितनी पावर मिलेगी, किसका कितना ज्यूरिसडिक्शन है, लेकिन वो कहां पर मेंशन्ड है? वो सारी की सारी जो चीज़ें हैं वो मेंशन्ड है यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट के अंदर, ठीक है। कि भाई साहब स्टेट जो है वो किस मैटर पर लॉज बना सकता है, सेंट्रल जो है वो आ, कौन से कौन से सब्जेक्ट को देखेगा, स्टेट जो है वो कौन से कौन से सब्जेक्ट को देखेगा, ठीक है। और ये सारी चीज़ें जो हैं वो इसके अंदर मेंशन्ड है। अच्छा, स्टार्ट करते हैं। पहले बात करते हैं यूनियन लिस्ट की। Includes subjects like defense of country, foreign affairs, banking, communication and currency. यार यूनियन लिस्ट इसके अंदर ऐसे सब्जेक्ट्स आते हैं, इसके अंदर ऐसे सब्जेक्ट्स आते हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट देख रही होती है, ठीक है, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट देख रही होती है। अब तुम थोड़ा दिमाग लगाओ यार, defence of country, foreign affairs, यार ये किसी एक स्टेट का मैटर नहीं, ये पूरे देश का मैटर है। आ रही वाइब समझ में? ये किसी एक स्टेट का मैटर नहीं है, देश का, देश की, देश, देश की सुरक्षा, ठीक है, देश की सुरक्षा, उसके बाद में फॉरेन अफेयर्स, ये किसी एक स्टेट का मैटर नहीं है, ये पूरे इंडिया का, पूरे देश का मैटर है, ठीक है। तो ऐसे चीज़ों में सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो लॉज बना सकती है, ठीक है। बैंकिंग हो गया, कम्युनिकेशन हो गया, करेंसी हो गया, लेकिन तुम इससे एग्जांपल से याद रखना कि भाई डिफेंस ऑफ कंट्री, पूरी कंट्री का डिफेंस है वो किसी एक स्टेट की जिम्मेदारी नहीं है, वो पूरे देश के लिए इंपॉर्टेंट है, है कि नहीं? अरे क्या बात है, ग्रेट। अब स्टेट लिस्ट की बात करते हैं। इसके अंदर, स्टेट लिस्ट के अंदर ऐसे सब्जेक्ट्स आ रहे होते हैं, ऐसे टॉपिक्स आ रहे होते हैं जिसके आ, पीछे स्टेट जो है वो लॉज बना रही होती है। कैसे? Include subjects like police, trade, commerce, agriculture, ठीक है। ये इसमें कुछ समझाने जैसा है नहीं, यहाँ पर हमने समझ लिया जो पॉइंट था, और ये तो अभी हमारे लिए बहुत ही आसान है। इस स्टेट लिस्ट के अंदर ऐसे सब्जेक्ट्स आ रहे होते हैं, फिर ऐसे टॉपिक्स आ रहे होते हैं जिसको लेकर स्टेट गवर्नमेंट जो है वो लॉज बना रही होती है, ठीक है, जैसे कि पुलिस, ट्रेड, कॉमर्स, एग्रीकल्चर, है कि नहीं? ग्रेट। कॉन्करेंट लिस्ट की बात करते हैं यार, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है यार। इसमें ऐसे सब्जेक्ट्स आ रहे होते हैं, ठीक है, इसमें ऐसे सब्जेक्ट्स आ रहे होते हैं जिसके पीछे जिसके पीछे सेंटर और स्टेट दोनों लॉज बना सकते हैं। इसका एक बहुत ही अच्छा एग्जांपल दूं तुमको, एक बहुत ही तगड़ा एग्जांपल दूं। अगर मैं बात करता हूं मध्य प्रदेश की, है तो मध्य प्रदेश में एमपी बोर्ड भी है, मध्य प्रदेश में cbsE बोर्ड में है, वही बारी है, मध्य प्रदेश में एमपी बोर्ड भी है और मध्य प्रदेश में cbsE बोर्ड भी है। इसका क्या मतलब है? इसका यह मतलब है कि एजुकेशन कहाँ आ रहा है? कॉन्करेंट लिस्ट में, जिसमें सेंटर और स्टेट जो है वो दोनों लॉज बना सकती है। भाई बारी है, हैं? अभी भाई बारी है, अच्छा ग्रेट। इसमें वो सब्जेक्ट्स आ रहे होते हैं जिसमें सेंटर और स्टेट जो है वो दोनों लॉज बना रहे होते हैं। कभी कुछ ना याद है तो बस याद रखना कि स्टेट के अंदर यार एक स्टेट बोर्ड भी होता है और हमें पता है कि cbsE भी होता है, है ना, cbsE भी होता है। ओके, क्या बात है, ग्रेट। तो इससे हमें ये टॉपिक तो समझ में आ गया कॉन्करेंट लिस्ट का, ठीक है। अच्छा, if their laws conflict with each other the law made by union government will prevail, ठीक है, ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है, समझ जाओ इसमें क्या समझाना है। If the their laws conflict with each other the law made by the union government will prevail. अच्छा ग्रेट। कॉन्करेंट लिस्ट के अंदर हमने बात कर ली किसकी, वो सब्जेक्ट्स की जिनके पीछे स्टेट और गवर्नमेंट दोनों लॉज जो है वो बना सकता है, ठीक है। अब बात करते हैं रेसिड्यूरी सब्जेक्ट्स की। यार ऐसे सब्जेक्ट्स पढ़ लेते हैं पहले तो, include subjects which are not included in the three list. देखो यार ये सारी जो लिस्ट है वो काफी पहले बनाई गई थी। अब हो सकता है कि उस टाइम कुछ ऐसी चीजें थी जैसे कि साइबर सिक्योरिटी है, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर, साइबर सिक्योरिटी है कि नहीं, ये कुछ ऐसे टॉपिक्स थे जो कि उस टाइम नहीं थे, ये अभी अभी आए हैं, ठीक है, ये चीजें अभी अभी आई हैं। तो ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जो कि लिस्ट में मेंशन नहीं है, उन्हें हम रेसिड्यूरी सब्जेक्ट्स कह रहे होते हैं, ठीक है। ऐसे टॉपिक्स है फिर ऐसे सब्जेक्ट्स जो कि उन लिस्ट में मेंशनड नहीं है, इंक्लूडेड नहीं है, उसे हम क्या कह रहे होते हैं, रेसिड्यूरी सब्जेक्ट्स। और इसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो लॉज बनाता है, ठीक है। तो हम कैसे याद रखेंगे, कैसे याद रखेंगे? यूनियन लिस्ट ऐसी लिस्ट जिसके अंदर ऐसे सब्जेक्ट्स आते हैं जिनके पीछे सेंट्रल गवर्नमेंट लॉज बना रही होती है। कैसे याद रखेंगे भाई? कंट्री का डिफेंस किसी एक स्टेट का मैटर नहीं है, वो पूरे देश का मैटर है। Defence of country, foreign affairs, भाई बारी है, अच्छा ग्रेट। स्टेट लिस्ट ऐसी लिस्ट मतलब ऐसे सब्जेक्ट जिसमें यार स्टेट अकेले चीजों को हैंडल कर सकती है ना, अभी ग्रेट, समझ गया ना तुम। अच्छा, state government alone can make laws. जब मैं बात करूंगा कॉन्करेंट लिस्ट की यार, जब मैं बात करता हूँ कॉन्करेंट लिस्ट की, तो ऐसे सब्जेक्ट्स, ठीक है, ऐसे सब्जेक्ट जिसमें सेंट्रल और स्टेट दोनों लॉज बना सकते हैं, जैसे कि एजुकेशन हो गया भाई, एमपी बोर्ड भी है यानी कि स्टेट बोर्ड भी है, अपनी अपनी स्टेट में स्टेट बोर्ड भी है और cbsE भी है, है कि नहीं, इससे तुम्हें याद रहेगा। एजुकेशन हो गया, फॉरेस्ट हो गया, ट्रेड यूनियन हो गया, मैरिज हो गया, ठीक है, अरे क्या बात है, great. If their laws conflict with each other, ये वाला पॉइंट भी हमने समझ लिया। ओके, रेसिड्यूरी सब्जेक्ट्स ऐसे सब्जेक्ट्स भाई साहब, ऐसे सब्जेक्ट्स जो कि उस टाइम नहीं थे जब लिस्ट जो है वो बनी थी, लेकिन इनके लिए भी लॉज बनाना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये चीज़ें आज की बहुत ही इंपॉर्टेंट नीड है, है कि नहीं? ग्रेट। तो वो सारे सब्जेक्ट जो है वो उसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो लॉज बना रही होती है। क्या बात है, ग्रेट, अमेजिंग। अब कुछ और इंपॉर्टेंट बातें करते हैं, ठीक है। This sharing of power between the union government and the state government is basic to the structure of constitution. हमने अभी पढ़ा था कि कैसे इंडिया जो है, इंडिया के अंदर federalism फॉलो हो रहा है, ठीक है, पावर जो है उसे शेयर किया गया और ये उसी चीज़ को दर्शाता है। It is not easy to make changes to this power sharing agreement. भाई इस पावर शेयरिंग एग्रीमेंट को, इस पावर शेयरिंग एग्रीमेंट के अंदर ऐसे चेंजेस लाना कि भाई नहीं आज चलो उठ के बोल दे कि चेंज कर देते हैं, ये ऐसा ईजिली पॉसिबल नहीं है, क्योंकि हम किसी के घर की बात नहीं कर रहे हैं, किसी के मोहल्ले की बात नहीं कर रहे हैं, या फिर किसी सिटी की बात नहीं कर रहे हैं, हम पूरी देश की बात कर रहे हैं, ठीक है, great. The judiciary plays an important role in overseeing the implementation of constitution provision and procedures, acts as an umpire. देख लिया हमने। In case of any dispute about the division of the powers, the high courts and the supreme courts make a decision. मान लो कि कोई भी डिस्प्यूट यहाँ पर आ रहा है पावर के डिवीजन में, तो फिर सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जो है वो बैठे ही हैं, they act as an umpire. Okay great. अब हम बात करने वाले हैं यूनियन टेरिटरीज की। यूनियन टेरिटरीज क्या होती है? These are small areas which can't become state but they can't be merged with other states. देखो ये ऐसे छोटे एरियाज होते हैं, ठीक है, ऐसे छोटे एरियाज में, एरियाज में कह सकता हूँ जो कि ना तो एक स्टेट बनते हैं, ठीक है, जो कि ना तो एक इंडिपेंडेंट स्टेट बन रहे हैं और ना ही किसी और एग्जिस्टिंग स्टेट के साथ में मर्ज किए जा सकते हैं, ठीक है। ऐसे एरिया को हम कहते हैं यूनियन टेरिटरीज कि भाई साहब ये अलग स्टेट भी नहीं बन सकते, इंडिपेंडेंट स्टेट भी नहीं बनते हैं और ये किसी ऑलरेडी एग्जिस्टिंग स्टेट के साथ में मर्ज भी नहीं होते हैं, ठीक है, वो होती है यूनियन टेरिटरीज। अब इसके पीछे, अब यार सीधी सी बात है, ऐसा तो हो नहीं सकता कि उस पर कोई ध्यान ना दे, उस यूनियन टेरिटरी पे कोई ध्यान ना दे, ध्यान तो देना पड़ेगा क्योंकि वो है तो देश का ही हिस्सा। तो जो सेंट्रल गवर्नमेंट होती है ना, they have special powers in running these areas, ठीक है, the central government has government has special powers in running these areas. कैसे याद रखेंगे भाई, जब किसी स्टेट के साथ में इसे मर्ज नहीं कर सकते भाई साहब, जब ये इंडिपेंडेंट स्टेट नहीं बन सकती तो इस पर ध्यान कौन देगा? सेंट्रल गवर्नमेंट देगी। आई बात समझ में? ओहो क्या बात है। एग्जाम्पल चंडीगढ़। अच्छा मुझे यार चंडीगढ़ का एक बहुत ही अमेजिंग सा आ, मतलब एक बहुत ही अमेजिंग सी फैक्ट ये लगती है जो कि तुम मुझे नीचे कमेंट करके बताओगे, ऐसा क्या है चंडीगढ़ को जो इसको अलग बनाता है, मुझे बताना नीचे कमेंट करके। कुछ तो ऐसा है, कुछ तो कैपिटल वैपिटल का चक्कर है जो तुम मुझे नीचे कमेंट करके बताओगे, ठीक है, ग्रेट। थोड़ा सा रिसर्च करो तुम्हें पता चलेगा, है कि नहीं? अरे क्या बात है। How is federalism practised? Federalism, how is federalism practised? देखो हमने बात कर दी federalism क्या है, है ना, federalism क्या है, उसके बाद में फिर हमने बात कर ली कैसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है, उसके बाद में हमने बात कर ली कि कैसे देश में फॉलो किया जा रहा है। अब हम बात करने वाले हैं कि इसको प्रैक्टिस कैसे किया जाता है। हमने क्या क्या बात कर ली यार, सारी इंपॉर्टेंट बातें हमने कर ली है, यूनियन लिस्ट, कॉन्करेंट लिस्ट, कि कौन सी लेवल ऑफ गवर्नमेंट कौन से लॉज बना रही होगी, किन सब्जेक्ट्स को देख रही होगी, ठीक है, क्या बात है, ग्रेट, अमेजिंग।
ओके, लिंग्विस्टिक स्टेट्स, सबसे पहला point. In 1947 boundaries of several old states of India were changed in order to create new states. ठीक है, बहुत सारी ऑलरेडी एग्जिस्टिंग स्टेट्स होती हैं उनकी बाउंड्रीज चेंज करके नई स्टेट्स बनाई गई। ये क्यों किया गया, इसका आंसर हमें सेकंड पॉइंट में मिलता है। देखो कोई भी यार, कोई भी कॉज या फिर कोई भी इंसिडेंट को पहले लाइन में हमें एक्सप्लेन करना है कि ऐसा ऐसा किया गया था, क्यों किया गया था, ये हम दूसरे पॉइंट में एक्सप्लेन करेंगे। This was done to ensure that people who spoke same language lived in same state. यार ये चीज़ देखा जाए ना तो एक तरीके से एकोमोडेशन आसान कर देती है कि मान लो कि कुछ लोग जो है वो आ, कोई एक पर्टिकुलर लैंग्वेज बोल रहे हैं, तो अगर उनको एक ही स्टेट में रखा गया तो उनके लिए एकोमोडेशन आसान है, उनके लिए साथ रहना आसान है, क्योंकि वो सही तरीके से अपनी लैंग्वेज में एकोमोडेट कर सकते हैं, इसलिए ये किया गया। This was done to ensure that the people who spoke same language lived in same state. ठीक है, ग्रेट। सम स्टेट्स, कुछ स्टेट्स इस बेसिस पे भी बनाई गई, किस बेसिस पे बनाई गई, कल्चर के बेसिस पे, एथनिसिटी के बेसिस पे और ज्योग्राफी के बेसिस पे। ठीक है, तो हमारे लिए तो यही इंपॉर्टेंट है यार कि जो 1947 के बाद में boundaries of several old states जो थी उन्हें चेंज किया गया। ठीक है, किस बेसिस पर कि भाई साहब जो मान लो कि कोई एक पर्टिकुलर लैंग्वेज है ए, ठीक है, है ना, कोई एक पर्टिकुलर लैंग्वेज है ए, तो यार इस ए लैंग्वेज को बोलने वाले जो लोग हैं ना वो एक ही स्टेट में रहे, मतलब इससे आसानी होती है, लोग अच्छी तरीके से एकोमोडेट कर सकते हैं। अब तो खैर ऐसा है कि ऐसा नहीं होता सिर्फ कि भाई आ, किसी एक स्टेट के अंदर जो है वो सिर्फ एक ही लैंग्वेज चल रही होती है, ऐसा नहीं होता। हमें दिखता है ना कि बहुत सारे लोग अलग अलग लैंग्वेजेस बोल रहे होते हैं, लेकिन यार वो एकोमोडेशन आसान कर देती है। ठीक है, और दूसरा, ठीक है, दूसरा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्शन ऐसा है कि आप ये देख सकते हो कि आपको जो लैंग्वेज चाहिए, चलो उसके बारे में आगे बात करते हैं, वो आगे बात करेंगे। ठीक है, ओके, लैंग्वेज पॉलिसी की बात करते हैं। Hindi was identified as official language. ठीक है, सुनना मेरी बात को ध्यान से। Hindi was identified as an official language. Later English along with Hindi was chosen for official purposes. Purposes. देखो यार, um, when Hindi was chosen as an official language, तो सदर्न मतलब साउथ इंडिया में, ठीक है, इंडिया के साउथ वाले पोर्शन में दिक्कत होने लगी यार, उनको थोड़ा सा एकोमोडेट करने में प्रॉब्लम आने लगी। ठीक है, तो उसके बाद में English along with Hindi was chosen for official purposes. ठीक है, ग्रेट। पहले हिंदी को चूज किया गया था, लेकिन फिर उसके बाद में प्रॉब्लम्स आने लगी, एकोमोडेशन सही से नहीं हो रहा, हो पा रहा था साउथ इंडिया में, जिसके कारण English and Hindi were chosen as official languages. अच्छा, states to have their own official languages, क्या बात है, ये पॉइंट भी हम समझ गए। 21 other languages were recognised as scheduled languages by the constitution. देखो यार, सिर्फ हिंदी या फिर सिर्फ इंग्लिश को इंपॉर्टेंस नहीं दिया जा सकता। अगर हम बात कर रहे हैं कि हम रीजनल डाइवर्सिटी को रिस्पेक्ट करते हैं, अगर हम बात करते हैं कि हम हर एक हर तरीके के एथनिक कंपोजिशन को रिस्पेक्ट करते हैं, तो हमें सारी के सारे लैंग्वेजेस को रिस्पेक्ट करना उतना ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, और जब उतना ही इंपॉर्टेंट हो जाता है तो भाई साहब जो बाकी की लैंग्वेजेस इंडिया में बोली जाती है उन सभी लैंग्वेजेस को भी इंपॉर्टेंस देना जरूरी है, है कि नहीं? बिल्कुल है। तो जो 21 अदर लैंग्वेजेस थी उन्हें स्केड्यूल्ड लैंग्वेजेस का दर्जा दिया गया। ठीक है, they were recognised as scheduled languages by the constitution. क्या ये वाइब तुम्हें आ रही है? ओह क्या बात है। अच्छा, A candidate in, uh, in an examination conducted for the central government positions may opt to take this examination in any of these languages. मान लो कि आपको मराठी में uh, जो है वो एग्जाम देनी है आप दे सकते हो, कोई भी आपको जो लैंग्वेज लग जाए उसमें आप एग्जाम दे सकते हो। क्यों? क्योंकि ये वाला पॉइंट इस चीज़ को जस्टिफाई करेगा, इस चीज़ को जस्टिफाई करेगा, है ना। हिंदी और इंग्लिश अपनी जगह पर है ही, लेकिन बाकी की जो 21 अदर लैंग्वेजेस हैं, ठीक है, ये जो 21 other languages they were recognized as scheduled languages, ठीक है, ग्रेट। अब बात करते हैं सेंटर स्टेट रिलेशन की। After 1990 there was a beginning, beginning of the era of coalition government. Since no single party got a clear majority in Lok Sabha, ठीक है, the major national parties had to enter into an alliance with many parties, including several regional parties, to form a government at the center. Scene ऐसा हुआ कि यार किसी एक पार्टी को मेजोरिटी नहीं मिल पाई, और जब मेजोरिटी नहीं मिल पाई तो क्या हुआ, they got into an alliance with several other parties, ठीक है, इंक्लूडिंग सेवरल रीजनल पार्टीज। तो क्या हुआ कि किसी एक पार्टी को मेजोरिटी नहीं मिली, उन्होंने बाकी जो पार्टीज थी रीजनल लेवल पर हो गया या फिर और जो दूसरी पार्टीज थी उनके साथ मिल के क्या क्या एक कोलिजन गवर्नमेंट बनाई। कैसी गवर्नमेंट बनाई? Coalition government. अब कोलिजन गवर्नमेंट के अंदर हमें पता है कि अलग अलग पार्टीज इन्वॉल्व हैं, ठीक है, इसकी बात हमने पावर शेयरिंग के अंदर भी की थी। This led to a new culture of power sharing and respect for the autonomy of state governments, है कि नहीं? ग्रेट। अच्छा, तो ये कुछ इतना ही, मतलब ये इतना रॉकेट साइंस वाला टॉपिक नहीं है। सेंटर स्टेट रिलेशन में हमने क्या बात कर ली, बस इतनी बात की कि यार अगर कभी ऐसा हो रहा हो, मान लो हमने पावर शेयरिंग में बात की थी कि किसी एक पार्टी को मेजोरिटी नहीं मिल पा रही, ठीक है, तो several other parties merge together, combine together, फिर एक कोalition गवर्नमेंट में आ जाते हैं, ठीक है। तो वही है कि फिर देश जो है, मतलब फिर ऐसा है कि कोई एक पार्टी के चलते जो है वो इलेक्शन नहीं जीते गए, है ना। यहाँ पर सीट्स मेजोरिटी में नहीं थी तो बाकी जो है उन्होंने मिल के कोalition गवर्नमेंट बनाई, ठीक है, ग्रेट, अमेजिंग। अभी हम बात करने वाले हैं डिसेंट्रलाइजेशन की, जो कि इस चैप्टर का आखिरी पार्ट है। अच्छा, in 1992 the constitution was amended to make the third tier of government. Third tier was known as Panchayati Raj और लोकल गवर्नमेंट, ठीक है। बेसिकली हमको क्या पता है, हमने क्या पढ़ा कि यार एक सेंट्रल गवर्नमेंट होती है और एक स्टेट गवर्नमेंट होती है, लेकिन 1992 में जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करके there was a third tier of government which was Panchayati Raj और लोकल गवर्नमेंट, ठीक है। देखो पहली बात तो बहुत इंपॉर्टेंट ये समझना है कि यार एक सेंट्रल लेवल पे पूरे देश को गवर्न करना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है, ठीक है। उसके बाद फिर आती हैं स्टेट गवर्नमेंट्स, ठीक है। अब अपनी अपनी स्टेट को जो है वो गवर्न कर रही है, अपने अपने स्टेट के जो मैटर्स हैं उनको सुलझा रही है, देख रही है, ठीक है, ग्रेट। अब यार जब मैं थर्ड लेवल की बात करता हूँ तो जो पंचायत मतलब जो विलेज लेवल है, ठीक है, वहाँ पर भी यार एक नीड है, एक नीड थी कि यार नहीं एक लोकल लेवल ऑफ गवर्नमेंट भी हो, ठीक है। तो यार हमने देख ही लिया कि third tier of government was known as Panchayati Raj. अच्छा, अब इट इज़ बेसिकली जब यह हुआ, now it was mandatory to hold regular elections. एक पर्टिकुलर स्पैन के बाद में, एक पर्टिकुलर इंटरवल ऑफ टाइम के बाद में इलेक्शंस होल्ड करना जो था वो मैंडेटरी था, ठीक है, वो मैंडेटरी था। अच्छा, उसके बाद में फिर यहाँ पर भी यार एक चीज़ को देखा गया कि सभी लोगों को इक्वल रिप्रेजेंटेशन मिल पाए, मिल पाए, इक्वालिटी मिल पाए, तो seats were seats are reserve basically. अब तो ये फॉलो हो रहा है ना, तो seats are reserve for S T, S C, O B C and women, ठीक है, ताकि किसी भी पर्टिकुलर कम्युनिटी को एलिनेटेड फील ना हो, किसी भी पर्टिकुलर कम्युनिटी को ऐसा फील ना हो कि उनको इंपॉर्टेंस नहीं दिया जा रहा है, ठीक है। तो ये डिसेंट्रलाइजेशन वाला जो पोर्शन है ये भी हमारा समाप्त हो चुका है। क्या हुआ था, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड हुआ था इन 1992, इसमें थर्ड लेवल ऑफ गवर्नमेंट जो है उसे इंट्रोड्यूस किया गया। ग्रेट, क्या बात है, उसको पंचायती राज कहा गया या फिर लोकल गवर्नमेंट। फिर हमने बात की कि कैसे अब यहाँ पर रेगुलर इलेक्शन जो है वो होल्ड किए जाते हैं, ठीक है, और कैसे यहाँ पर सीट जो है वो रिजर्व्ड है। इसी के साथ साथ अपना पूरा चैप्टर जो है वो समाप्त होने वाला है, बस बताता हूँ। State governments are required to share some power and revenue with local government bodies. देखो यार, अभी अगर मैं लोकल लेवल की बात करता हूँ, हमने इंट्रोड्यूस कर दिया, सब कुछ हो गया, ठीक है, डिसेंट्रलाइजेशन हो गया है ना, उसके बाद में फिर लोकल लेवल पर जो है वो गवर्नमेंट आ गई, ओके, रेगुलर इलेक्शंस होल्ड हो रहे हैं, लेकिन यार इनके पास में कुछ रेवेन्यू अगर नहीं होगा, कुछ अगर पावर नहीं होगी तो क्या मतलब, ठीक है। तो state governments are required to share some power and revenue with local government bodies, क्योंकि देखा जाए तो वो देश का हिस्सा तो है लेकिन वो उस स्टेट का भी हिस्सा है, ठीक है। तो स्टेट गवर्नमेंट होती है ना, उन्हें जो पावर होता है और जो रेवेन्यू होता है वो लोकल गवर्नमेंट बॉडीज के साथ में भी शेयर करना होता है, ठीक है। क्योंकि ये सारी चीज़ें कब पॉसिबल हो पाएंगी, ये सारी चीज़ें तभी पॉसिबल हो पाएंगी जब पहली बात तो लोकल लेवल ऑफ गवर्नमेंट के पास में पावर हो और दूसरा रेवेन्यू हो, ठीक है, पैसा हो। Great. Now there are about 36 lakhs representatives at local government bodies, ठीक है। तो बस यार इसी के साथ साथ जो हमारा चैप्टर है वो होता है समाप्त, ठीक है, वो होता है समाप्त, खत्म होता है। अब इस चैप्टर की जो slides हैं, ठीक है, इस चैप्टर के जो One Page Notes है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल रहे होंगे, जिससे कि आप ये slides भी देख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में एनसीईआरटी पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो भी हमने पढ़ा, जो भी हमने देखा वो रिवाइज हो जाएगा और अच्छा आइडिया लगेगा, पढ़ने की आदत पड़ेगी। और जो One Page Notes हैं वो आपको हेल्प करेंगे इस पूरे चैप्टर का एक ब्रीफ आइडिया लेने में, और साथ ही साथ में आपने जो भी topics पढ़े उनको थोड़ा सा देखने में, है कि नहीं। अरे क्या बात है, ग्रेट। इसी के साथ साथ हमारा federalism भी आज खत्म होता है। आई होप कि आप लोग सेफ होंगे। बस यार, जय हिंद, वंदे मातरम, एंजॉय करो। We'll meet in the next one, till then good bye.